हेलो फ्रेंड्स मैं स्मीद कोटर जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में एक इंटीजर वेल्यू को यूजर त्रू गेट किया और उसे प्रिंट किया वैसे ही आज हम एक फ्लोट वेल्यू को यूजर त्रू गेट करेंगे और उसे प्रिंट करेंगे आए देखते है यहां से एक new file oric header file include on your dot h main function okay clear screen in उससे पहले हम float variable को लिख लेता है और यहां पर printf message के लिए spacing के लिए slash and दे दिया enter a value scanf percentagef address of a printf percentagef comma a और getch execute करके देखते हैं value 1.75 null key numlock 1.75 फिर से एक बार error यहां पर spacing 1.75 यह हमारी value print होगी अब अब हमारे अगले वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम एक integer value और एक float value को arithmetic operations भी इस पर calculate करके देखेंगे को अविक करेंगे झाल 9ál